बीएमसी चुनाव के मद्देनजर महाराष्ट्र की राजनीति लगातार गर्माती चली जा रही है। बीएमसी की सत्ता फिसलती देख ठाकरे गुट के तोते उड़े हुए हैं और इसी कड़ी में प्रधानमंत्री narendra modi ने महाराष्ट्र में कदम क्या रखा, Uddhav Thackeray और Sharad Pawar की छाती पर तो जैसे सांप लौट गया। PM Modi की दौरे के बाद से लगातार Sharad Pawar और Uddhav Thackeray खेमा तिलमिलाया हुआ दिखाई दे रहा है। PM Modi ने कैसे ठाकरे पवार की नींद उड़ा करके रख दी है और बीएमसी चुनाव में ठाकरे पवार का राजनीतिक ऊंट किस करवट बैठ रहा है, ये हम समझेंगे। इसके अलावा आपने अक्सर सुना होगा कि ठाकरे खेमे की तरफ से शिंदे और भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन वाली सरकार को गद्दारों की सरकार का नाम देकर के संबोधित किया गया। ये किसी और ने नहीं बल्कि Uddhav Thackeray के बेटे आदित्य ठाकरे ने कई बार कहा है कि शिंदे सरकार गद्दारों की सरकार है। इस पर bjp ने ठाकरे को माकूल जवाब देकर के उनकी धज्जियां उड़ा करके रख दी हैं। इन दोनों ही मामलों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। प्रधानमंत्री narendra modi mumbai गए थे और उन्होंने mumbai को दो वंदे भारत ट्रेन की सौगात दी है। प्रधानमंत्री narendra modi के mumbai दौरे की विपक्ष लगातार आलोचना कर रहा है। PM Modi कल विभिन्न विकास कार्यों के सिलसिले में mumbai के दौरे पर थे। एक महीने में प्रधानमंत्री narendra modi का ये दूसरा mumbai दौरा था, इसलिए विपक्ष को इसे आगामी mumbai नगर निगम चुनाव से जोड़ करके देख रहा है। इस पर राष्ट्रवादी congress पार्टी के अध्यक्ष Sharad Pawar ने भी प्रतिक्रिया दी है। नासिक में मीडिया को संबोधित करते हुए Sharad Pawar ने कहा कि अब mumbai महानगर पालिका के चुनाव आ रहे हैं, उन्हें लगता है कि ये अधिक महत्वपूर्ण है, इसलिए वो लगातार और बार-बार यहां पर आ रहे हैं। कोई बात नहीं, अगर वो महाराष्ट्र को कुछ देने जा रहे हैं, राज्य के हित में काम कर रहे हैं, तो हमारे पास में विरोध करने का कोई भी कारण नहीं है। लेकिन अगर वो यहां पर आकर के राजनीतिक भाषण देने जा रहे हैं तो उन्हें इस बारे में सोचना चाहिए। यानी कि एक राजनीतिक पार्टी से बिलोंग करता है एक राजनेता, अगर वो राजनीतिक भाषण देता है तो Sharad Pawar को इससे दरअसल बहुत ही ज़्यादा समस्या उत्पन्न हो रही है। ठाकरे गुट के सांसद और प्रवक्ता Sanjay Raut ने भी कड़े शब्दों में प्रधानमंत्री modi की आलोचना की है। Sanjay Raut ने कहा कि नगर निगम चुनाव होने तक वो अपने प्रवास को दिल्ली से mumbai स्थानांतरित यानी कि ट्रांसफर कर सकते थे, क्योंकि mumbai महाराष्ट्र में bjp और शिंदे गुट के लोग नगर पालिका नहीं जीत पा रहे हैं। अब PM Modi के पत्ते को दरअसल उछाला जा रहा है, क्योंकि ये बिल्कुल तय है कि shiv sena mumbai नगर निगम चुनाव जीतेगी। उन्होंने आगे कहा कि वो देश के प्रधानमंत्री हैं, लेकिन उनका ध्यान mumbai नगर निगम चुनाव पर है। इसका मतलब यहां पर भारतीय जनता पार्टी और शिंदे गुट के सभी नेता नकारे गए हैं, इसलिए प्रधानमंत्री narendra modi को बुलाया गया है, ये sanjay raut ने कहा। और राउत यहीं पर नहीं रुके, उन्होंने कहा कि शायद प्रधानमंत्री नगर निगम चुनाव जीतने तक mumbai में आते रहेंगे। अब यहां पर समझने वाली बात दोस्तों ये है कि अगर प्रधानमंत्री modi अपनी पार्टी को जिताने के लिए महाराष्ट्र की रणभेरी भर रहे हैं तो फिर इसमें बुराई क्या है। और PM Modi खुद अक्सर ये कहते हुए पाए गए हैं कि bjp के लिए कोई भी चुनाव छोटा या फिर बड़ा नहीं होता। bjp हर चुनाव में अपनी पूरी की पूरी ताकत के साथ में उतरती है और पीएम से लेकर के एक छोटे स्तर के कार्यकर्ता तक की ये हर एक चुनाव में दरअसल भूमिका होती है चुनाव जीतने में। तो पवार और ठाकरे को इतनी तकलीफ क्यों हो रही है? ठाकरे पवार को क्या किसी ने रोका है कि चुनाव प्रचार ना करें? ठाकरे पवार भी तो चुनाव प्रचार में उतरेंगे या फिर उनके बिना उनकी पार्टी का प्रचार होगा। तो modi ने महाराष्ट्र में कदम रख करके दरअसल विपक्षी खेमे की धज्जियां उड़ा करके रख दी हैं, जिसकी वजह से हाहाकार पसरा हुआ है। इसके अलावा बात कर लेते हैं शिंदे सरकार को गद्दार बताने वाले मसले की। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने बीते शनिवार को कहा कि एकनाथ शिंदे नीत शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी की गठबंधन वाली जो सरकार है वो पूरी तरीके से वैध है और सत्ता में बनी रहेगी। उन्होंने ये टिप्पणी Uddhav Thackeray गुट की शिवसेना की ओर से जो मौजूदा सरकार के पतन का पूर्वानुमान लगाए जाने के संदर्भ में की गई है। फडणवीस ने कहा कि जून 2022 में सत्ता में आई मौजूदा सरकार संवैधानिक नियम कायदों के साथ में आई है। उत्तरी महाराष्ट्र के नासिक जिले में राज्य bjp की कार्यकारिणी को संबोधित करते हुए उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने कहा कि उन्हें पूर्ण विश्वास है कि उच्चतम न्यायालय हमारे पक्ष में ही फैसला देगा। उन्होंने ये भी टिप्पणी शिंदे गुट के 16 विधायकों के खिलाफ में Uddhav Thackeray गुट की शिवसेना बाला साहेब ठाकरे गुट द्वारा दायर याचिका के संदर्भ में की। Uddhav Thackeray गुट का नाम लिए बिना वरिष्ठ bjp के नेता ने उन आलोचनाओं को खारिज कर दिया कि सरकार गैर कानूनी तरीके से बनाई गई है और कई सदस्यों जो कि शिंदे के नेतृत्व वाली बाला साहेब बंची शिवसेना है उसको सुप्रीम कोर्ट अयोग्य ठहराएगा। फडणवीस ने कहा कि यह संदेश प्रसारित किया जा रहा है ताकि ठाकरे गुट के जो बाकी बचे कुचे 10-15 विधायक हैं वो बगावत ना करें। हमने जो भी किया वो नियमों के अनुसार किया, नियमों के मुताबिक किया और संविधान के तहत किया। हमारी सरकार गद्दार तो बिल्कुल भी नहीं है जो ठाकरे गुट की तरफ से बार-बार कहा जा रहा है। ये सरकार गद्दार नहीं बल्कि खुददार है। उन्होंने आरोप लगाया कि maha vikas aghadi नवंबर 2019 से जून 2022 के शासन को भ्रष्टाचार के लिए जाना जाएगा, जिसमें कोई भी विकास कार्य नहीं किया गया। devendra fadnavis ने कहा कि पिछली सरकार में एक भी विकास की परियोजना नहीं बनाई गई। उन्होंने दावा किया कि शिंदे गुट की जो सरकार है, जो शिंदे और bjp के गठबंधन वाली सरकार है, उसने न केवल अपना कार्यकाल पूरा करेगी वो, बल्कि अगले चुनाव में पूर्ण बहुमत के साथ में सत्ता में वापसी भी करेगी। गौरतलब है कि Uddhav Thackeray गुट की शिवसेना के जो नेता हैं आदित्य ठाकरे, और Sanjay Raut ने कहा था कि मौजूदा सरकार अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर सकेगी और Uddhav Thackeray के लाडले आदित्य ठाकरे ने तो शिंदे गुट को पूरी तरीके से गद्दार तक करार दे दिया था। फडणवीस ने कहा कि शीर्ष अदालत बागी विधायकों को अयोग्य ठहराने से जुड़े मामले पर 14 फरवरी को सुनवाई जरूर करेगी। उन्होंने कहा कि हम जनसेवा का 2020 मैच खेल रहे हैं, जबकि महाविकास अघाड़ी सरकार भ्रष्टाचार का टी ट्वेंटी मैच खेल रही है। तो कुल मिलाकर के जो एक के बाद एक जो आरोप लगाए जाते रहे हैं शिंदे और devendra fadnavis के गठबंधन वाली सरकार पर कि ये पूर्णतया दरअसल असंवैधानिक है और शिंदे गुट को गद्दार करार दिया जाता रहा। इस पर भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता और महाराष्ट्र के डिप्टी cm devendra fadnavis ने Uddhav Thackeray को माकूल और करारा जवाब दिया है कि ये सरकार गद्दार नहीं बल्कि खुददार है, क्योंकि आपने बाला साहेब ठाकरे की विचारधारा के साथ में समझौता किया, इसलिए आपकी ही पार्टी के तमाम नेताओं ने खुददारी दिखाई और उसी के तहत आपके खिलाफ में बगावत की गई और भारतीय जनता पार्टी के साथ में गठबंधन करके उन्होंने नई सरकार का निर्माण किया। तो माकूल जवाब की वजह से Uddhav Thackeray खेमे में हड़कंप मचा हुआ है। और जो प्रधानमंत्री narendra modi पहुंचे थे महाराष्ट्र में, जिसे चुनावी लिहाज से जोड़ करके देखा जा रहा है, तो इसमें कोई भी बुराई नहीं है कि अगर प्रधानमंत्री narendra modi अपनी पॉलिटिकल पार्टी के लिए, पॉलिटिकल बेनिफिट के लिए दरअसल महाराष्ट्र की सियासी ज़मीन पर उतरे हैं, तो इसमें बुराई क्या है? क्योंकि modi खुद कहते हैं कि उनकी पार्टी के लिए कोई भी चुनाव बड़ा या फिर छोटा नहीं होता, सारे चुनाव एक समान होते हैं और वो पूरे दमखम के साथ में जो है उसमें उतरते हैं और अपनी जीत को सुनिश्चित करने के लिए भरसक प्रयास करते हैं, तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है। तो जो Sanjay Raut, Sharad Pawar, Uddhav Thackeray को परेशानी हो रही है, बीएमसी चुनाव में सत्ता के फिसलने का जो डर सता रहा है, वो साफ तौर पर उनके बयानों में भी दिखाई दे रहा है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। अब ये देखने वाली बात होगी कि बीएमसी चुनाव में Uddhav Thackeray का आखिरकार हश्र क्या होता है, क्योंकि Sharad Pawar तो कॉम्पिटिशन में ही नहीं है। जो कुछ भी है वो eknath shinde, devendra fadnavis के गठबंधन वाले गुट और Uddhav Thackeray के बीच में होने वाला है। बहरहाल इस मामले पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।